नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया weekly mock questions for prelims में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। 11 जुलाई से लेकर 18 जुलाई 2021 तक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या क्या है चेक कर लेते हैं। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। आज का question number 1, consider the following statements which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। I hope आपने आंसर किया होगा ना। The answer is option B, 2 and 3 only. Statement 1 गलत है। देखिए स्टेटमेंट 1 क्या लिखा है, offices of the Indian foreign ministry are known as embassies in all countries. यही गलत है दोस्तों। देखिए कॉमनवेल्थ कंट्रीज में एंड नॉन कॉमनवेल्थ कंट्रीज में जो हमारे इंडियन फॉरेन मिनिस्ट्री के ऑफिसेस है उसको अलग-अलग नाम से बुलाता है। देखिए एक होता है हाई कमीशन, फिर है एम्बेसी, फिर है कॉन्सुलेट। ये तीनों आप अक्सर सुनते होंगे अखबार में। ये तीनों वैसे डिप्लोमेटिक मिशन है जो एक कंट्री दूसरे कंट्री में भेजते हैं। ठीक है, सबसे पहले कॉन्सुलेट क्या है समझ लेते हैं, काफी न्यूज में आया था। देखिए consulate is a diplomatic mission, office of a consul is usually subordinate to states main representation. देखिए दोस्तों, वैसे डिप्लोमेटिक मिशंस दूसरे कंट्रीज के कैपिटल में होते हैं, जो एम्बेसीज है, हाई कमीशन है, ये आपको कैपिटल सिटीज में ही मिलेगा। ठीक है, तो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस में जितने कॉमनवेल्थ कंट्रीज आपको पता होगा, जो ब्रिटिश कॉलोनी थे पहले, वो सब कॉमनवेल्थ नेशंस हैं। आजकल इतना रेलेवेंस नहीं है, पहले बहुत रेलेवेंस था, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का मीटिंग वगैरह हुआ करता था। तो हाई कमिश्नर टर्म यूज करते हैं जो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस में जाते हैं और वहाँ जो ऑफिस है उनको हाई कमीशन बोलते हैं। जो कॉमनवेल्थ नेशंस नहीं है, जैसे फॉर एग्जाम्पल रशिया है, उधर क्या होगा आपको एम्बेसी मिलेगा। ठीक है, एम्बेसी में जो हाई टॉप ऑफिशियल होगा उनको एम्बेसडर बोलते हैं, एंड हाई कमीशन में जो टॉप ऑफिशियल होते हैं उनको हाई कमिश्नर बोलते हैं। अब ये कॉन्सुलेट क्या है, देखिए कॉन्सुलेट भी डिप्लोमेटिक मिशन ही है, पर ये दूसरे सिटीज में मिलेगा। ये बेसिकली एम्बेसी या हाई कमीशन का सबॉर्डिनेट ऑफिस होता है। कल्चरल, इकोनॉमिक, जो इंडियन डायस्पोरा वहाँ रहते हैं उनके काम देखना, वेलफेयर देखना, ये सब काम उनका काम होता है। ठीक है, तो इधर आपका स्टेटमेंट्स देख लीजिए क्या क्या लिखा है। Office of the foreign ministry are known as embassies in all countries लिखा है, यही गलत है, बाकी दोनों सही है। So answer is option B, 2 and 3 only. Question number 2, consider the following statements with respect to Sikkim which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। I hope आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option D, 1 2 3 and 4। Very direct question है दोस्तों, सिक्किम से रिलेटेड कुछ न्यूज़ आया था इसलिए मैंने सिक्किम का क्वेश्चन डाला है। देखिए क्या क्या स्टेटमेंट्स लिखा है, चारों सही है। सबसे पहला सिक्किम का लोकेशन आप सबको पता है, north eastern part of the country है, ईस्टर्न हिमालयाज में, and one of the smallest states है। इसका नाम लिम्बू, एक ट्राइब है उधर का, उधर ही से आया है।
Words Su Him meaning new house, right. Sikkim became a protectorate of India in 1950 following the Indo-Sikkimese Treaty, ये ध्यान दीजिएगा। एंड इंडिया का पार्ट कब बना था? 16 मई 1975 में इंडिया का ट्वेंटी सेकेंड स्टेट है Sikkim, right. Namgyal dynasty rule करते थे 1975 से पहले, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, नमग्याल डायनास्टी किस स्टेट से आप रिलेट कर सकते हो। एंड मेनली तीस्ता रिवर है, ट्रिब्यूटरीज अच्छा Rangit, Lhonak, Talu and Lachung, very very important, ठीक है। So answer is option D, 1 2 3 and 4। Question number 3, consider the following statements which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option A 1 only, statement 2 गलत है। देखिए कोऑपरेटिव शब्द जो है आजकल बहुत न्यूज़ में आ रहा है। जब कैबिनेट रीशफलिंग हुआ था, एक नया मिनिस्ट्री सेटअप किया, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन, जिसमें अमित शाह जी हमारे करंट होम मिनिस्टर है, वही इंडिया का पहला मिनिस्टर ऑफ कोऑपरेशन है, राइट। तो दो स्टेटमेंट है। देखिए कोऑपरेटिव शब्द आपने कहाँ सुना है? आपको जब हर्षित लक्ष्मीकांत की पॉलिटी पढ़ाया तो DPSP, directive principles of state policy में कोऑपरेटिव शब्द आता है। कोऑपरेटिव मतलब क्या होता है? An autonomous association of persons united voluntarily to meet their common goals. Basically जब एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स इकट्ठा होके उनका कोई कॉमन गोल्स के लिए, कॉमन टारगेट के लिए काम करते हैं, वो जो काम है वो इकोनॉमिक हो सकता है, सोशल हो सकता है, कल्चरल हो सकता है। तो एक कॉमन गोल्स के लिए जब एक ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स काम करते हैं उनको कोऑपरेशन बोलते हैं, ठीक है। Article 43 B was added in the DPSP regarding the promotion of cooperative society. इस तरह की जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज को प्रमोट करने के लिए आर्टिकल 43 बी डीपीएसपी में ऐड किया था। तो आर्टिकल 43 आप रिलेट कर सकते हो डीपीएसपी से। एंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट क्या था? 97 अमेंडमेंट एक्ट है जो 2011 में हुआ था, राइट। The word cooperative what added after unions and association in 1901 under part 3 of the constitution. ये भी आप ध्यान दीजिएगा। This enables all citizens to form cooperatives by giving it the status of fundamental right of citizens. तो forming of cooperate, cooperative societies एक fundamental right है, वो 19(1 clause C में है, राइट। सो हमारा स्टेटमेंट देख लीजिए क्या क्या लिखा है। Word cooperative is an autonomous association of persons, बिल्कुल सही। New article 36 was added in the DPSP, बिल्कुल गलत है दोस्तों, मैंने आपको बोला कौन सा आर्टिकल है, आर्टिकल 43 बी है, राइट। और ये जो फंडामेंटल राइट वाला जो पैरा है वो ध्यान दीजिएगा, right to form cooperative societies is a fundamental right under article 19। Question number 4, consider the following statements with respect to cloud burst which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा ना। The answer is option B 2 and 3 only, statement 1 गलत है। देखिए क्या लिखा है, क्लाउड बर्स्ट। क्लाउड बर्स्ट का मतलब ये होता है दोस्तों, it is an extreme amount of precipitation in a short period of time, sometimes accompanied by hail and thunder, which is capable of creating flood conditions. Sudden burst of cloud, मतलब सडन प्रेसिपिटेशन जो होता है जिसमें काफ़ी सारे पानी क्लाउड से नीचे की तरफ आता है, इसको क्लाउड बर्स्ट होता है। उसके बाद क्या होता है, कुछ एरिया में फ्लैश फ्लड्स हो जाता है और कहीं डिसास्टर्स भी हो जाता है। रिसेंटली जो उत्तराखंड में हुआ था आपने सबने सुना ही होगा। अब देखिए, cloud burst and quickly dump large amounts of water. Example 25 millimetre of precipitation corresponds to 25,000 metric tons per square kilometre. तो उतना पानी क्लाउड से नीचे की तरफ आएगा, ठीक है, इसको क्लाउड बर्स्ट बोलते हैं। अब देखिए दोस्तों, cloud burst are infrequent as they occur, ये ध्यान दीजिएगा, दे आर इनफ्रीक्वेंट, हमेशा नहीं होता है, कभी-कभी हो जाता है। They occur via orographic lift और occasionally when a warm air parcel mixes with cool air. जब एक वार्म एयर पार्सल, जो एयर है वो गर्म होके एक पार्सल ऑफ एयर, मतलब एक बहुत बड़ा एक कॉलम ऑफ एयर गर्म होके सडनली ऊपर चले जाता है और वो कंडेंस हो जाते हैं, मतलब वो कूल एयर से कोल्ड एयर से मिक्स होके कंडेंस हो जाता है, वो सडन कंडेंसेशन हो जाता है, मतलब वो सडन कंडेंसेशन की वजह से पानी जो है सडनली नीचे की तरफ आता है, उसको क्लाउड बर्स्ट बोलते हैं, ठीक है। अब हमारा स्टेटमेंट देख लीजिए क्या कह रहे हैं। स्टेटमेंट 1 गलत बोल रहा है इधर। It is one of the pre monsoon storm events occur during convectively unstable atmospheric conditions culminating due to transient disturbances etcetera etcetera. देखिए ये जो स्टेटमेंट है ना दोस्तों, this is for hail storm. Hail storm आपने सुना होगा ज्योग्राफी में, NCERT Geography में है, पढ़ लीजिए, मैं इधर ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, इतना ही जान लीजिए कि स्टेटमेंट 1 जो है हेल स्टॉर्म का है, बाकी दो है ये क्लाउड बेस्ड से रिगार्डिंग है। So answer is option B, 2 and 3 only. Time constant है इसलिए मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। Question number 5, which of the following Indian festivals are related to New Year followed by both solar and lunar calendar system? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option D, 1 2 3 4 and 5. पाँच के पाँच आप न्यू ईयर से रिलेट कर सकते हो। देखिए इंडिया में कई सारे फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं, एक फेस्टिवल कंट्री भी बोला जाता है हमारे देश को, इतने सारे फेस्टिवल्स हैं। तो काफ़ी फेस्टिवल्स जो है हार्वेस्टिंग ऑफ क्रॉप से रिलेटेड है, तो बेसिकली न्यू ईयर से रिलेटेड है। आप अगर सोलार कैलेंडर लूनार कैलेंडर को फॉलो करोगे तो कई सारे फेस्टिवल्स हैं। मेजर कौन कौन से मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जूट शीतल जो बिहार एंड झारखंड में मनाए जाते हैं। देखिए मेरे प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है। Baisakhi Punjab, Bohag Bihu north eastern states में, गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र, उगदी कर्नाटका तेलंगाना आंध्र प्रदेश में, जमशेदी नवरोज ये बेसिकली ईरानियन न्यू ईयर है दोस्तों। आपको पता है कुछ ईरानियन एथनो लिंग्विस्ट ग्रुप्स इंडिया में भी है, तो वो लोग ये मनाते हैं। आप मुझे बताइए ऐसा कौन सा एथनो लिंग्विस्ट ग्रुप है जो इंडिया में जो ईरानियन ओरिजिन का है। केरला में विशु, पोहेला बोईशाख वेस्ट बंगाल में, और इस्लामिक न्यू ईयर भी है वो है मुहर्रम। मुहर्रम के बारे में आप सबको पता ही है। So here our answer is option D, 1 2 3 4 and 5। Question number 6, which of the following cabinet committees are chaired by Prime Minister of India? Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
आई होप आपने आंसर किया होगा ना। The answer is option all except 1 and 3। Cabinet committee on accommodation and cabinet committee on parliamentary affairs, ये दोनों प्राइम मिनिस्टर चेयर नहीं करते हैं। वैसे 8 कैबिनेट कमिटीज है हमारे, कौन कौन सा? Appointment committees of cabinet, cabinet committee on accommodation, economic affairs, parliamentary affairs, political affairs, security, investment and growth and employment and skill development. आप देखिए इसमें प्राइम मिनिस्टर के अलावा और भी मिनिस्टर्स मेंबर्स रहते हैं, वो ध्यान दीजिएगा। इसमें cabinet committee on accommodation and cabinet committee on parliamentary affairs को छोड़ के ये दोनों होम मिनिस्टर चेयर करते हैं, बाकी सारे प्राइम मिनिस्टर चेयर करते हैं। ठीक है, they are extra constitutional emergency. देखिए संविधान में इसके बारे में कुछ लिखा नहीं, इसलिए इसको एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बोलते हैं। So answer is option A, all except 1 and 3। Question number 7, consider the following statements regarding legislative council which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Answer is option A 1 only, statement 2 गलत है। देखिए लेजिस्लेटिव काउंसिल काफी न्यूज में है, क्योंकि वेस्ट बंगाल में लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाने के लिए स्टेट गवर्नमेंट ने एक रेजोल्यूशन पास किया है। अब वो पार्लियामेंट के पास है, पार्लियामेंट डिसाइड करेगा होना चाहिए नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो पार्लियामेंट के पास पूरी पावर्स है, स्टेट गवर्नमेंट की जो रिक्वेस्ट है उसको एक्सेप्ट करना है नहीं करना है। देखिए Under Article 169 of the Indian Constitution, Parliament may by law create or abolish the second chamber in a state if the Legislative Assembly of that state passes a resolution by a special majority. ठीक है, देखिए तो आर्टिकल 169 पार्लियामेंट को पावर देता है टू क्रिएट और अबोलिश सेकंड चैम्बर। सेकंड चैम्बर मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल, राइट। अब देखिए लेजिस्लेटिव काउंसिल अगर बनाना है तो स्टेट गवर्नमेंट को एक रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है, ये भी ध्यान दीजिएगा। As per Article 171 Clause 1 of the Indian Constitution, total number of members in the Legislative Council of a state shall not exceed one third of the total number of members in the Legislative Assembly. ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली में जितने मेंबर्स हैं उसके 1/3 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, राइट। ये आर्टिकल 171 क्लॉज 1 कहता है। And total number of members in the legislative council of a state shall in no case be less than 40, 40 से नीचे भी नहीं होना चाहिए एंड 1/3 से ऊपर भी नहीं होना चाहिए। समझ में आ गया ना आपको लेजिस्लेटिव काउंसिल का। अब देखिए स्टेटमेंट में क्या-क्या लिखा है। पहले लिखा है पार्लियामेंट में बे लॉ क्रिएट और अबोलिश, ये बिल्कुल सही है, आर्टिकल 169 कहता है। Legislative council of state shall not exceed 2/3 of the total member of members in the legislative assembly, ये गलत है, 1/3 है, मैंने आपको बता दिया। ये 171 कहता है, ये 169 कहता है। ठीक है, so answer is option A 1 only. Question number 8, the last ice area which was recently seen in news is located at. Video pause कीजिए, आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा ना। The answer is option B, Arctic area में। ठीक है, लास्ट आइस एरिया काफी न्यूज में आया था। देखिए आप देख सकते हो आर्टिक एरिया में, बेसिकली नॉर्थ पोल एरिया में वेस्टर्न साइड में आपको लास्ट आइस एरिया दिखता है। अब देखिए it is a part of Arctic ice located in north of Greenland. तो ग्रीनलैंड कौन से कंट्री का पार्ट है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अब इसके वेस्टर्न साइड में आपको सॉरी नॉर्थर्न साइड में आपको दिख रहा है last ice area. While climatic projections forecast the total disappearance of summer ice in Arctic by the year 2040. देखिए ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्लाइमेट प्रोजेक्शंस ये कहता है कि जितने समर आइस है आर्टिक में वो 2040 तक पूरा ही खत्म हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा। Only place that would be able to withstand a warming climate would be this area of ice called last ice area. तो 2040 तक जब पूरे आइस खत्म हो जाएंगे या डिसअपियर हो जाएंगे, पूरे मेल्ट हो जाएंगे, तब एक ही आइस एरिया बच सकता है, उसी को लास्ट आइस एरिया नाम दिया है साइंटिस्ट ने, right. But while the space of ice above northern Canada and Greenland was expected to last the longest time, it is now showing signs of melting. अभी देखिए, वैसे साइंटिस्ट ने तो ये बोला है लास्ट आइस बचेगा, पर इसमें भी धीरे धीरे साइंस ऑफ मेल्टिंग आ रहा करके एक न्यूज़ भी आया था, ये भी ध्यान दीजिएगा, right. So our answer is option B, Arctic. Question number 9, under which of the following ministry functions the Department of Public Enterprises? Video pause कीजिए, आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option D, Ministry of Finance. देखिए रिसेंटली ये न्यूज आया था, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस को मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर कर दिया गया। देखिए government has merged the Department of Public Enterprises with the Finance Ministry. जितने भी की स्टेट ओन फर्म्स है, जैसे सेंट्रल पब्लिक सेंटर सेक्टर एंटरप्राइजेस है, उनको इनके ऊपर एक अच्छा कंट्रोल लाने के लिए ये किया है। आप देखिए Ministry of Heavy Industries and Public Enterprises पहले जो था, the parent ministry of DPE will now be called as Ministry of Heavy Industries. ठीक है, ये नाम बदल के आप मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज कर दिया, क्योंकि पब्लिक एंटरप्राइज वाला डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को दे दिया है। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री में अभी टोटल 6 डिपार्टमेंट हो गया। इसके अलावा जो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज के अलावा economic affairs, revenue, expenditure, investment and public asset management and financial services. So our answer is option D, Ministry of Finance. Question number 10, which of the following dam is not located in the Krishna river? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Now the answer is option B, Yeldari dam. देखिए आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना के बीच में कृष्णा रिवर के एलोकेशन को लेकर काफ़ी प्रॉब्लम चल रहा है, इसलिए आपको कृष्णा रिवर के बारे में 100% आइडिया होनी चाहिए। एक क्वेश्चन आ सकता है। बेसिकली प्रॉब्लम श्रीशैलम, नागार्जुन सागर, पुलिचिंदला जैसे प्रोजेक्ट्स को लेके है। ये जो प्रोजेक्ट्स बनाया है इसे पानी का एलोकेशन एक स्टेट को ज़्यादा मिल रहा है, एक स्टेट को कम मिल रहा है, इस तरह की प्रॉब्लम चल रहा है। ऑलरेडी ये कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड बैठा हुआ है कृष्णा रिवर के पानी का एलोकेशन मॉनिटर करने के लिए। वीडियो बनाया है चैनल में, आप देख लीजिएगा। देखिए कृष्णा रिवर में मेजर प्रोजेक्ट्स कौन कौन से इधर लिखा है, कोयना, मुलशी डैम, तोकरवाड़ी, उज्जैनी, अलमाती, भद्रा, तुंगभद्रा जैसे कई सारे डैम्स एंड प्रोजेक्ट्स हैं, एक बार पढ़ लीजिएगा। So here our answer is option D, Yeldari dam. ये कृष्णा रिवर में नहीं है, येल्डारी डैम बेसिकली गोदावरी रिवर में है, ये भी ध्यान दीजिएगा। Question number 11, which of the following index is or are used to calculate the DNS allowance of central government employees in India? Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
Now the answer is option A, consumer price index CPI. देखिए डीएनएस अलाउंस रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का बढ़ाया है। 2020 और 21 में कुछ हुआ नहीं था, कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के चलते होल्ड करके रखा हुआ था। तो इस बार जो डीए का इंक्रीज है वो कुछ ज़्यादा ही दिया है। तो ये जो डीएनएस अलाउंस कैलकुलेट कैसे करते हैं? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के ऊपर। अब ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है? ये एक्चुअली कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से ये पता चल जाता है जो गुड्स है, जो हम चीज़ें खरीदते हैं, उसकी प्राइस चेंज कितना हुआ है। ठीक है, एक होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स, एक होता है consumer price price index. Wholesale price index में क्या पता चलेगा? होलसेल रेट में कितना डिफरेंस आ गया। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में कड़क ये पता चल जाता है कंज्यूमर जो चीज़ें खरीदते हैं उसमें कितने इंक्रीज हुआ है, तो उसके हिसाब से सैलरी भी तो ज़्यादा देना पड़ेगा, तभी कॉप अप कर पाएगा, इसलिए डीए देते हैं। ठीक है, डीए साल में दो बार रिवाइज करके देते हैं, थोड़ा थोड़ा करके, एक परसेंटेज है बेसिक पे का। ठीक है, बेसिक पे का इतना परसेंटेज डीए वो हर छः महीने में इंक्रीज करते हैं। तो पिछले दो साल से ये नहीं हो रहा था कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के चलते। सो बेसिकली आप जान लीजिए डीए जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के ऊपर कैलकुलेट करते हैं। कुछ डीए के बारे में बेसिक डिटेल्स लिखा है, पढ़ लीजिएगा। Question number 12, consider the following statements with respect to article 311 which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Answer is option A 1 and 2 only. Article 311 काफी न्यूज में है, इसके बारे में एक वीडियो भी बनाया था दो दिन पहले हर्षित सर ने, जब जम्मू एंड कश्मीर में लेफ्टिनेंट गवर्नर ने 11 एम्प्लॉयज को टर्मिनेट किया आर्टिकल 311 के अनुसार, तो वीडियो बनाया था, अच्छी तरह समझा रखा है, देख लीजिएगा, 100% इंपॉर्टेंट है। देखिए वैसे आर्टिकल 311 हमारी संविधान का वो डील करता है डिसमिसल, रिमूवल और reduction in rank of person employed in civil capacities under the union और ए स्टेट। तो आर्टिकल 311 के अनुसार अथॉरिटी जो है एम्प्लॉयज को डिसमिस कर सकता है, रिमूव कर सकता है, रैंक रिड्यूस कर सकता है, पर उसमें एक क्लॉज ये कहता है कि डिसमिस्ड और रिमूव्ड और reduced in rank except after an inquiry in which he has been informed of the charges. मतलब एम्प्लॉय को टर्मिनेट करने से पहले एक इंक्वायरी होना चाहिए और उनको एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी भी देना चाहिए अपना जस्टिफिकेशन देने के लिए। ये आर्टिकल 311 में लिखा है एक क्लॉज में, पर दूसरा एक क्लॉज है वो ये कहता है where the authority is satisfied that for some reason to be recorded by that authority in writing, it is not reasonably practicable. अगर अथॉरिटी को ये लगे ये reasonably practicable नहीं है कोई इंक्वायरी कंडक्ट कराना, और where the president or the governor as the case may be satisfied that in interest of the security of the state, national security की बात जब आती है कोई इंक्वायरी कंडक्ट करने की जरूरत नहीं है, सीधा सीधा रिमूव कर सकते हैं आर्टिकल 311 के हिसाब से। ठीक है, आप देखिए और एक प्रॉब्लम यह है, प्रॉब्लम नहीं एक प्रोविजन है, only available remedy to terminated employees under this article is to challenge the government decision in high court. Only high court में ये गवर्नमेंट का डिसीजन को चैलेंज कर सकता है अगर कोई एम्प्लॉय करना भी चाह रहा है तो। कोई नॉर्मल ट्रिब्यूनल में या हाई कोर्ट से नीचे कोई भी कोर्ट में वो चैलेंज नहीं कर सकता, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, तो स्टेटमेंट्स देख लीजिए। Under the article no civil servant can be dismissed और रिमूव्ड और रिड्यूस्ड इन rank except after an inquiry, ये लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये सही है, पर इसमें और एक प्रोविजन लिखा हुआ है, इसमें इंक्वायरी नहीं होगा तो भी चलेगा, ये भी लिखा है, ठीक है। तो वैसे जो स्टेटमेंट प्राइमा फेसी सही है। Under the article safeguard of an inquiry provided to civil servant does not apply in case of conviction on a criminal charge, very correct. देखिए एक तो है क्रिमिनल चार्ज, ये मैंने बताना भूल गया था, एक क्रिमिनल चार्ज अगर इनके ऊपर है, क्रिमिनल चार्ज होना चाहिए, कोई और चार्ज नहीं, तभी आर्टिकल 311 के हिसाब से उनको रिमूव किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूंगा मुंबई में सचिन वाजे आईपीएस, उनको रिमूव किया था ना, तो उनके against conviction on a criminal charge था, ठीक है, तो ये भी ध्यान दीजिएगा। And terminated employees under this article can challenge the government decision in administrative tribunal, गलत, ओनली हाई कोर्ट में जा सकता है। So answer is option A 1 and 2 only. Question number 13, consider the following statements with respect to Asia Pacific Economic Cooperation APEC, which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। The answer is option C 1 and 3 only, statement 2 गलत है। देखिए एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉपरेशन का मीटिंग चल ही रहा है, आज के न्यूज़ में हमने एक न्यूज़ डाला भी है। तो देखिए ये क्या है, इसमें टोटल 21 एशिया पैसिफिक इकोनॉमीज है। Member economies of APEC are home to 2.7 billion people and accounts for over half of global GDP. इस तरह की स्टेटमेंट्स आ सकते हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। वैसे ये फाउंड किया था भाई ऑस्ट्रेलिया 1989 में। इसके मेंबर कंट्रीज कौन कौन से इधर में लिखा है, Australia, Brunei, Chile, China, Canada, Hong Kong, Indonesia etcetera etcetera. ये सारे पैसिफिक ओशन से या पैसिफिक ओशन का एक पार्ट से अपना बाउंड्री शेयर करता है, बेसिकली मैरीटाइम बाउंड्री शेयर करता है। इंडिया जो है अपेक का मेंबर नहीं है। इंडिया अपेक का मेंबर होना चाह रहा था, पर पॉलिटिकली सॉरी ज्योग्राफिकली इंडिया का जो लोकेशन है वो पैसिफिक ओशन से मिलता नहीं है, इसलिए इंडिया मेंबर बन नहीं पाया। पर नवंबर 2011 में इंडिया को एज एन ऑब्जर्वर इन्वाइट किया था अपेक में। सो स्टेटमेंट्स देख लीजिए। It is a forum comprising of 21 Asia Pacific economies, very correct. India is a member of the cooperation, गलत। APEC was founded by Australia, very correct. So answer is option C 1 and 3 only. Question number 14, Mangarbani cave paintings are found in which of the following states? Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Answer is option C Haryana. देखिए मंगरबानी हिल फॉरेस्ट जो है हरियाणा में फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में है, उधर ही है मंगरबानी केव पेंटिंग्स जो एक प्री हिस्टोरिक साइट है, तो रिसेंटली डिस्कवर हुआ है। It is one of the biggest palaeolithic sites. ध्यान दीजिएगा इंडियन सब कॉन्टिनेंट में one of the biggest palaeolithic site है ये जो मंगरबानी है, ठीक है। उधर से स्टोन एज टॉल्स भी मिला है। It is for the first time that a prehistoric state along with cave paintings and rock art of a large magnitude has been found in Haryana. आप मुझे बताइए हरियाणा में और कौन सा पैलियोलिथिक साइट है?
देखिए ये पहली बार ऐसा मिला है इतना बड़ा सा एक pre historic site along with cave paintings. ठीक है, paintings are yet to be dated but at least some of them belonging to the upper palaeolithic period in all likelihood. जो पेंटिंग्स है अभी तक डेट नहीं किया है, मतलब कितना पुराना ये बाद में पता चलेगा जब इनका रिपोर्ट आएंगे ऐसे ही का। So here our answer is option C, Haryana. Question number 15, consider the following statements with respect to river Kaveri which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। Answer is option C, 1 and 3 only. देखिए रिवर कावेरी भी न्यूज़ में है, क्यों है? क्योंकि तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में मेकेदातु डैम या मेकेदातु जो प्रोजेक्ट है उसको लेके जो प्रॉब्लम चल रहा है, इसलिए कावेरी रिवर न्यूज़ में है। इसके बारे में भी आपको आइडियाज होनी चाहिए। देखिए क्या क्या स्टेटमेंट्स लिखा है, पहले हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Kaveri river one of the major river है जो पेनिनसुलर इंडिया में, तो बेसिकली कावेरी एक पेनिनसुलर रिवर है। इसका सोर्स जो है तला कावेरी है, ब्रह्मगिरी रेंज में, जियर near Cherangala village in Kodagu district. Kodagu Karnataka का एक टूरिज्म डिस्ट्रिक्ट आप बोल सकते हो, बहुत ही सुंदर डिस्ट्रिक्ट है। अगर आपको मौका मिले तो उधर एक बार जाइएगा। इसको कूर्ग भी बोलते हैं, ठीक है। Total length of the river 800 kilometre है। In size it is smaller than Godavari, Mahanadi and Krishna, ठीक है। तो गोदावरी, महानदी, कृष्णा ये सब पेनिनसुलर रिवर्स है, इसे छोटा है साइज में। इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज देख लीजिए, हारंगी, हेमावती, शिमशा, अक्रावती, इसमें Arkavathi is very important, and Lakshman Tirtha, Kabani, Suvarnavati, Bhavani, Noyyal, Amaravati join from the right. Kaveri sacred river है, जैसे नॉर्थ इंडिया में गंगा है वैसे साउथ इंडिया में कावेरी। इनको साउथ इंडिया में worshipped as goddess Kaveri Amma, Amma मतलब mother. It is one of the 7 holy rivers of India. Kaveri river is very useful for agriculture in Tamil Nadu. Kaveri river को लेके तमिलनाडु एंड कर्नाटका के बीच में काफ़ी प्रॉब्लम हुआ है। तो लेटेस्ट प्रॉब्लम है ये जो मेकेदातु जो बॉर्डर में आता है कर्नाटका एंड तमिलनाडु के, ठीक है। सो देखिए स्टेटमेंट्स में पहला तो बेसिक इनके तला कावेरी के बारे, बारे में लिखा है, सो बिल्कुल सही है। Banganga, Kadva, Shivani rivers are the important tributaries of Krishna river, गलत। ये कौन सा रिवर के है? गोदावरी के हैं। Disputed Mekedatu dam project is being proposed to build across the river Kaveri, very correct. So answer is option C, 1 and 3 only. तो दोस्तों दैट्स एंड ऑफ इट। ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आई होप आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स जो है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.